जय श्री राधा कृष्ण भगवान जी की, जय श्री गौरी शंकर भगवान जी की, जय श्री शिव महापुराण की, जय श्रावण मास की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत करते हैं। श्रावण मास के इस पावन समय में आज हम आपको श्री शिव महापुराण के दसवें, ग्यारहवें और बारहवें अध्याय की कथा सुनाने जा रहे हैं। श्री शिव महापुराण की कथा को श्रावण मास में अगर सुना जाए तो अनंत गुना पुण्य फल की प्राप्ति होती है। तो श्री शिव महापुराण के पहले खंड के दसवें अध्याय की कथा इस प्रकार है। ब्रह्मा जी देवऋषि नारद जी से कहने लगे हैं कि हे नारद, भगवान सदाशिव इस रूप में प्रकट होकर मुझसे कहने लगे कि हे ब्राह्मण, यदि आप हमें आज्ञा दें तो हम वेदा अनुकूल कार्य करें। मैं ऐसे सुपुत्र को पाकर अपने मन में फूला नहीं समा रहा था। अस्तु, मैंने उनसे कहा कि जब आप जैसे मेरे पुत्र उत्पन्न हुए हैं तो मेरे संपूर्ण मनोरथ निश्चय ही पूर्ण हो जाएंगे। मैं वेद के अनुसार आपके जो ग्यारह नाम हैं उन्हें बताता हूँ। मन्यु मनु, मेहर्निश, महान, शिव, क्रतुध्वज, उग्ररता, भव, काल, वामदेव तथा घृतव्रत। आपकी ग्यारह रुद्रानियों के नाम इस प्रकार होंगे। धी, वृत्ति, उष्णा, उमा, नृत्यसर, इला, अंबिका, इरावती, सुधा, दीक्ष तथा रुद्रानी। इसके अतिरिक्त रुद्र, महेश्वर, हर तथा जगदीश आदि आपके अनेक नाम और भी होंगे। पृथ्वी, जल, अग्नि, आकाश, वायु ये पांचों तत्व तथा सूर्य, चंद्रमा, जीव और हृदय ये योग स्थान तुम्हारे निवास स्थान होंगे। आप अपनी पत्नियों को भी इन्हीं स्थानों में अपने साथ रखो और संतान की उत्पत्ति करो, जिससे सृष्टि की वृद्धि हो। हे नारद, मेरी बात सुनकर उन सगुण स्वरूप भगवान शिवजी ने भूत, प्रेत, पिशाच आदि सहस्त्रों प्रकार के भयानक जीव उत्पन्न किए, जिन्हें देखकर मुझे अत्यंत आश्चर्य हुआ। तब मैंने भयभीत होकर उनसे कहा कि आप इस संतान को इसी समय नष्ट कर दो तथा श्रेष्ठ पुत्र उत्पन्न करो। यह सुनकर उन्होंने उत्तर दिया कि हे ब्राह्मण, जिन जीवों को बार बार जन्म लेना और मरना पड़े उन्हें हम उत्पन्न नहीं करेंगे, उन्हें तो आप ही उत्पन्न कीजिए, आप हमें भूलिएगा नहीं। ये कहकर भगवान शिवजी ने अपनी माया को मेरे ऊपर से हटा लिया। उस समय मैंने चैतन्य होकर अपना मस्तक दंडवत करने के हेतु उनके चरणों में झुका दिया। ऐसा देखकर भगवान शिवजी ने मुझे ऊपर उठाते हुए मेरे मस्तक पर अपना हाथ फेरा।
उस समय सनकादिक भी आकर भगवान शिवजी के चरणों में गिर पड़े और उन्हें दंडवत करते हुए स्तुति करने लगे हैं। भगवान सदाशिव ने सब पर दयालु होकर उन्हें उत्तम बुद्धि प्रदान की। तदुपरांत वे मेरे ललाट के मार्ग से गुप्त होकर अपने लोक को चले गए। हे नारद, हम तीनों देवताओं में किसी प्रकार का अंतर नहीं है। अब मैं तुमसे सृष्टि का वर्णन पुनः करता हूँ। अब ग्यारहवां अध्याय। ब्रह्मा जी कहने लगे हैं कि हे नारद, भगवान सदाशिव की आज्ञा पाकर मैंने सर्वप्रथम पृथ्वी, आकाश आदि पंच तत्व, पर्वत, मूल और कला आदि को उत्पन्न किया। तदुपरांत अपनी इच्छा से विरचि, अग्निरस, शातातप, भृगु, पुलस्त्य, पुलह तथा वशिष्ठ इन सप्त ऋषियों को जन्म दिया। फिर मैंने अपने प्रत्येक अंग से तुम अर्थात नारद, कर्दम एवं दक्ष आदि दस पुत्रों को उत्पन्न किया। फिर स्तन से मनुष्य, पीठ से पाप और अन्य अंगों से प्रीति, तृष्णा आदि को प्रकट किया। तदुपरांत क्रमानुसार नक्षत्र, दिशा, दिक्पाल एवं चंद्रमा आदि को उत्पन्न किया, परंतु अपने द्वारा उत्पन्न की हुई उस तामसी सृष्टि को देखकर मुझे अत्यंत चिंता हुई। रात्रि के कारण अब मुझे भूख लगी और मैं राक्षस, यक्ष आदि को खाने के लिए दौड़ा। उस समय मैंने अपने शरीर को भयंकर बनाकर काल को उत्पन्न किया। हे नारद, इसके उपरांत मैंने उस शरीर को त्याग कर स्त्री का स्वरूप धारण किया। उस समय मेरे उस रूप को देखकर सब ऋषि मुनि आसक्त होकर मुझे पकड़ने के लिए दौड़े। तब मैंने उस शरीर को बदलकर एक दूसरा शरीर ग्रहण कर लिया और अपने घुटनों द्वारा असुरों की उत्पत्ति की। वे मुझे पहचान नहीं सके, अतः निर्लज बनकर काम के वशीभूत हो मेरे पास दौड़े चले आए। उनके भय से भयभीत होकर मैंने अपनी रक्षा के लिए भगवान सदाशिव से प्रार्थना की और ये कहा कि हे प्रभु, आप इन दुष्टों को शीघ्र ही नष्ट कर डालिए। मेरी प्रार्थना को सुनकर भगवान भूत भावन ने अप्रकट रूप से मुझे ये आज्ञा दी है कि तुम अपने इस शरीर को बदल डालो। तब मैंने उनकी आज्ञा अनुसार अपने शरीर को बदला। जिस समय मैंने शरीर को बदला वह समय सायकाल कहलाया। उसमें संपूर्ण असुर अचेत होकर गिर पड़े। तदुपरांत मैंने मनुष्यों की सृष्टि की। अस्तु मैंने दूसरा स्वरूप धारण कर राक्षस, गंधर्व, यक्ष, गुहा, किन्नर, किम पुरुष, विद्याधर, ईश्वर, भूत, प्रेत आदि तथा स्त्री को उत्पन्न किया। परंतु इन जीवों की उत्पत्ति से भी मेरे हृदय को प्रसन्नता प्राप्त नहीं हुई। हे नारद, इसके उपरांत मैंने भगवान शिवजी की इच्छा से हाथी, सिंह, बैल आदि बुद्धिहीन जीवों को उत्पन्न किया। इस सृष्टि को उत्पन्न करने के पश्चात मैंने ऐसा विचार किया कि ये लोग क्या काम करेंगे। ये सोचकर जैसे ही मैंने भगवान शिवजी का ध्यान किया तो चारों वेद उसी समय मेरे द्वारा उत्पन्न हो गए। उनसे मैंने धनुर्विद्या, गान विद्या एवं संपूर्ण कथाओं से युक्त पुराणों को, जिन्हें पंचम वेद कहा जाता है, उत्पन्न किया। इसके बाद मैंने संपूर्ण आश्रम अर्थात ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, संन्यास एवं व्रत, धर्मशास्त्र, नीति, मोक्ष, धर्म, अर्थ, काम तथा वैद्यक शास्त्र को उत्पन्न किया। इस प्रकार मैं जब संपूर्ण सृष्टि उत्पन्न कर चुका तब विष्णु भगवान जी उसका पालन करने लगे एवं भगवान शिव जी पृथ्वी को स्थिर रखने के कार्य में संलग्न हुए। हे नारद, सृष्टि की उत्पत्ति का यह वर्णन अत्यंत सुख प्रदान करने वाला है। अब बारहवां अध्याय। ब्रह्मा जी ने कहा कि हे नारद, अब मैं तुमसे उस सृष्टि का वर्णन करता हूँ जो समागम से उत्पन्न होती है। यद्यपि मैंने अनेकों प्रयत्न किए परंतु मुझे दृढ़ शक्ति की प्राप्ति नहीं हुई। यह देखकर मैंने अपनी संपूर्ण इंद्रियों को वश में करके भगवान सदाशिव की पुनः पूजा की, क्योंकि उनकी प्रसन्नता के बिना कोई भी कार्य पूरा नहीं होता है। भगवान शिवजी ने इस पूजा से प्रसन्न होकर पुनः मुझे अपने दर्शन दिए। उस समय उनका शरीर अर्धांगी था, अर्थात उनके दाहिने और आधे भाग में तो सदाशिव का पुरुष शरीर था और बाईं ओर आधे भाग में महारानी जगदम्बा का स्त्री स्वरूप था। आधे मस्तक पर जटाएं थी और आधे पर घुंघराले सुंदर केश थे। एक ओर ललाट पर त्रिपुंड लगा था और दूसरी ओर बिंदी चमक रही थी। एक ओर डमरू की ध्वनि थी और दूसरी ओर घुंघरू का मधुर स्वर था। हे नारद, भगवान सदाशिव के इस अर्धांगी स्वरूप को देखकर मैं अत्यंत प्रसन्न हुआ और मैंने उन्हें दंडवत करते हुए प्रार्थना की कि हे प्रभु, मेरे धन्य भाग्य हैं जो आपने कृपा करके मुझे अपने दर्शन दिए हैं। मेरी स्तुति को सुनकर भगवान सदाशिव हंसते हुए कहने लगे हैं कि हे ब्राह्मण, तुमने जिस मनोरथ की प्राप्ति के लिए इतना कष्ट भोगा है उसे हम जानते हैं। तुम्हारी अभिलाषा अधिक संतान उत्पन्न करने की है। इतना कहकर भगवान सदाशिव शक्ति से अलग हो गए। उस समय मैंने शक्ति की महिमा का वर्णन करते हुए कहा कि हे महारानी, मैंने आपकी आज्ञा से सृष्टि उत्पन्न करने की चेष्टा की, परंतु वह अधिक नहीं बढ़ी।
हे अम्बे, अब मैं कामदेव के आश्रय से सृष्टि उत्पन्न करना चाहता हूँ और आपसे ऐसा वरदान मांगता हूँ कि मेरा मनोरथ पूर्ण हो। हे जगदम्बे, आप दक्ष की पुत्री के रूप में अवतार ग्रहण करें। मेरे मुख से निकले हुए इन शब्दों को सुनकर भगवती महामाया ने पहले तो भगवान सदाशिव की ओर देखा, फिर मुझसे कहा कि हे ब्राह्मण, मैं तुम्हारी पुत्री के रूप में जन्म लूंगी और मेरा नाम सती होगा। जिस समय राजा दक्ष भगवान सदाशिव का अपमान करेगा उस समय मैं अंतर्ध्यान हो जाऊंगी। इतना कहकर वे शक्ति स्वरूपा जगदम्बा पुनः श्री सदाशिव के शरीर से संयुक्त हो गई। तब भगवान भूत भावन भी अंतर्ध्यान हो गए। बड़ी सुंदर कथा का वर्णन ब्रह्मा जी देवऋषि नारद जी से कर रहे हैं। श्री शिव महापुराण की इन कथाओं को श्रावण मास में अगर कोई भक्त सुनता है तो उससे भगवान शिव की कृपा से सभी तरह के सुख संपत्ति आनंद प्राप्त होते हैं। तो आज की इस कथा का यहीं पर विश्राम होता है। इससे आगे की कथा आप अगले भाग में सुन पाएंगे। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री गौरी शंकर जी की, श्रावण मास की, श्री शिव महापुराण की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री गौरी शंकर जी भगवान की, जय श्री शिव महापुराण की। ओम नमः शिवाय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।